क्या शमिता, शेटी और राकेश बापट की नजदीकियों से एक्स वाइफ रिदी डोगरा को हो रही है प्रॉब्लम क्या रिदी को हो रही है राकेश और शमिता से जलन वेल क्या है पूरी कहानी आईए जानते हैं बिग बॉस OJD के घर में शमिता शेटी और राकेश बापट की केमिस्ट्री को फैंस ने काफी जादा पसंद किया वहीं अपनी इस नस्दीकियों को और भी जादा बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं राकेश और शमिता जहां पर कल इन दोनों ने भी किया अपने डिनर डेट को इंजोई इतना ही नहीं अपने इस डिनर डेट के एक खुबसूरत से तस्वीर को भी अपने सोचल मीलिया अकाउंट पर किया शेर ये दोनों भी एक दूसरे के साथ गुजार रहे हैं बक्त वही इनकी नजदीकियों को लेकर और राकेश और शमिता के रिष्टी को लेकर राकेश की एक्स-wife रिदी दोग्रा ने अपने एक इंडिव्यू में कहा वही अपने एक इंटिव्यू में राकेश पापट ने ये बताया कि रिदी को आख बिग बॉस ओडिटी के घर के अंदर राकेश की जर्णी कैसी लगी जाबर राकेश कहते हैं सब कुछ अच्छा है उसे मेरी जर्णी बिग बॉस के घर के अंदर काफी पसंद आई और उसने मुझसे कहा भी कि मैंने काफी अच्छा खेला वही राकेश ने शमिता और अपनी रिष्टे को लेकर कहा था स्टेट स्टेट स्टोर अक्चुली मैं उसे घर के बाहर काफी अच्छी तरह से जानना चाता हूँ क्योंकि हम उस वक्त एक रियालिटी शो में थे आप आप अब्यूसली कंफ्लीटली ओपन नहीं होते हो एक परसनल लाइफ होती है और एक पब्लिक लाइफ होती है मैं उसकी परसनल लाइफ को एक्स्प्लॉर करना चाता हूँ मैं उसे और भी अच्छी तरह से जानना चाता हूँ उसे रियालिटी शो पर जानना काफी अलग है और personally वो outside world में कैसी है उसे जानना काफी different है इस रिष्टे को किसी भी तरह का नाम देने से पहले हम एक दूसरे को काफी अच्छी तरह से जानना चाहते है मैं किसी भी चीज में जल्दबाजी नहीं करना चाहता और मैं काफी sure हूँ कि वो भी ये नहीं चाहती हमें एक दूसरे के feelings को cheat नहीं कर सकते है especially एक reality show में क्योंकि आप वहाँ पर हर वक्त test किये जाते हो शमित और मैं एक दूसरे को genuinely पसंद करते है उस घर में जहाँ पर हर बार आपको एक situation में खडाल कर दिया जाता है आपको वहाँ पर किसी ना किसी की support की ज़रुरत होती है वो एक genuine feeling थी जो भी कुछ दिखाया गया मैं एक ऐसा इंसान हूँ जिसे hugs or kisses करना पसंद है और जिसे cuddle करना भी पसंद है मेरी feelings उसकी side के लिए काफी genuine थी वो मेरे लिए एक comfort zone था और वो सब कुछ बनावट नहीं था मैं जानता हूँ कि बहुत से लोगों को लगता है हमारा रिष्टा genuine है कुछ ऐसे भी audiences है जो feel करती है कि ये सब कुछ fake है लेकिन कोई बात नहीं वो चीजे matter नहीं करती मैं जानता हूँ कि क्या चल रहा था और जो भी कुछ था वो काफी प्यॉर था पर राकेश ने तो कर लिया है clear कि शामिता और उनके बीच की feeling है काफी प्यॉर आपका क्या है कहना राकेश और शामिता के रिष्टे को लेकर हमें comment कर जरूर बताए टेलिविजिन की लेडिस news और gossip के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें